हाय बच्चों, सभी को स्वागत है। आज हम लोग Class 8 झारखंड बोर्ड का प्रश्नावली 3.2 बनाएंगे। 3.2 में पहला सवाल है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित में से प्रत्येक संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। घनमूल निकालना है, हम लोग सवाल में ही सीखेंगे कैसे बनाना है। पहला सवाल है 512 का घनमूल निकालना है। तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग 512 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। अभाज्य गुणनखंड तो यहाँ निकालने आप लोग जानते होइएगा। इसको दो से दो बार में चार, एक और एक ग्यारह हो गया, दो पचे दस, फिर छः बार में, फिर दुक्का से एक दो और ये हो जाएगा आठ बार में, फिर दो से छः चार, फिर दो से बत्तीस बार में, फिर दो से सोलह, दो से आठ, दो से चार, दो से दो। अभाज्य गुणनखंड करने के बाद क्या करेंगे, हम लोग तीन तीन का इसका तिर्यक बनाएंगे, तीन तीन एक साथ लेंगे, यानी 512 बराबर लिखेंगे दो का घन गुना दो का घन गुना दो का घन। घनमूल को हम लोग इस तरह से दर्शाते हैं, यानी संख्या के ऊपर ये लकीर, उस यहाँ पर तीन लिखते हैं, ये घनमूल का चिन्ह है, ये जो है आपका घनमूल का चिन्ह है, इसको लिखेंगे बराबर। अब इसमें भी घनमूल लगाएंगे तो घनमूल जब लगेगा तो क्या होगा कि अगर तीन का जोड़ा में है तो उसके बदले एक नीचे आएगा, एक संख्या, यानी दो का दो तीन बार है तो एक दो लिखेंगे, फिर दो तीन बार है तो एक दो लिखेंगे, फिर तीन बार है तो एक ठो दो लिखेंगे, तो इसका हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ, यानी 512 का घनमूल जो होगा वो होगा आठ। ये पहला सवाल था। दूसरा इसी तरह से है सात सौ उनतीस घनमूल ज्ञात करना है। पहले अभाज्य गुणनखंड निकालिए, तो ये तीन से जाएगा, तीन दूनी छः, एक चार दो बारह, तीन चौक बारह, तीन तिया नौ, फिर तीन से तीन अट्ठे चौबीस, तीन एके तीन, फिर तीन से जाएगा सत्ताईस बार में, फिर तीन से नौ बार में, फिर तीन से तीन बार में। तो हम लोग फिर क्या करेंगे, तीन का तिर्यक लेंगे। इसके बाद इसको सात सौ उनतीस को हम लोग घनमूल के रूप में व्यक्त करेंगे बराबर, फिर इसका घनमूल तीन, तीन का तिर्यक लेंगे तो तीन का एक ठो जोड़ा बना और तीन का दूसरा जोड़ा बना, तो क्या बना, एक इसके बदले एक तीन और इसके बदले एक तीन यहाँ लिखेंगे, यानी तीन गुना तीन नौ, यानी सात सौ उनतीस का घनमूल जो है घनमूल नौ होगा। तीसरा सवाल आपका है सत्ताईस, सत्ताईस हजार, सत्ताईस हजार है, सत्ताईस हजार को हम लोग लिख सकते हैं सत्ताईस गुना एक हजार। सत्ताईस का घन होता है तीन का घन बराबर सत्ताईस जो है तीन के घन के रूप में लिख सकते हैं, और एक हज़ार जो होता है दस का घन होता है, यानी कि घनमूल जब लिखेंगे सत्ताईस हज़ार का इस तरह से। तो इसको भी इसके अंदर लिखना होगा, चिन्ह के अंदर तीन के घात तीन गुना दस के घात तीन, तीन तीन बार है तो एक बार नीचे आएगा, दस एक ठो आएगा, यानी तीस, सत्ताईस हजार का घनमूल जो होगा वो होगा तीस। अगला है चौथा सवाल आपका है चार हजार नौ सौ तेरह, चार हजार नौ सौ तेरह, इसका अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। पहले अभाज्य गुणनखंड निकालिए, दो से तो नहीं कटेगा, तीन से काटता है। काटने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबको जोड़ के देख लेंगे, नौ चार तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह तीन सत्रह, तीन से नहीं कटेगा, चार से पाँच से भी नहीं कटेगा, सात से सात सत्ते उनचास, जीरो नहीं कटेगा। उसके बाद क्या देख रहे हैं, बारह, और इधर बारह में पाँच गया सात, ये उनचास तेरह है, बारह नौ ग्यारह तेरह, तेरह से कर देते हैं, तेरह तिया उनचालीस, दस एक तेरह सत्ते इक्यानवे, दस एक सौ तीन तेरह। तो इसका अभाज्य गुणनखंड हम लोग पहले निकालेंगे, ये आप अपने से बना लीजिएगा। उसके बाद जो है पचवा नंबर भी स्वयं बना लीजिएगा। उसके बाद है प्रश्न संख्या दो, आकलन द्वारा निम्नलिखित पूर्ण संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। आकलन विधि बताना है। आकलन विधि में हम लोग क्या करते हैं, पहले तीन तीन का जोड़ा लेते हैं, संख्या का तीन तीन में जोड़ा, जैसे कि तेरह सौ इकतीस है, इसका एक जोड़ा इधर से लेंगे और ये फिर अगर और संख्या रहता तो फिर तीन का जोड़ा लेते। तो अब इसका पहले सबसे पहले क्या करते हैं, इसका इकाई स्थान में एक है, तो अगर किसी पूर्ण संख्या पूर्ण घन संख्या का इकाई स्थान एक है तो उस संख्या का घनमूल का भी इकाई स्थान एक होगा, तो वो एक होगा। और ये एक है तो एक का घनमूल एक, यानी इसका घनमूल जो होगा वो ग्यारह होगा, घनमूल ग्यारह सौ तेरह सौ इकतीस का ग्यारह होगा। फिर अगला है छः हज़ार आठ सौ उनसठ, दूसरा छः हज़ार आठ सौ उनसठ, इसका जोड़ा लीजिए, एक जोड़ा ये और छः है, यानी क्या देख रहे हैं, इसका घनमूल का इकाई स्थान क्या होगा। पहले देखेंगे घनमूल का इकाई स्थान यहाँ नौ है तो घनमूल का भी इकाई स्थान नौ होगा। उसके बाद छः, दो का घन होता है आठ और एक का घन होता है तीन, तो एक और तीन और एक का घन एक होता है, तो एक और आठ के बीच छः होगा, यानी कि हम लोग यहाँ एक लेंगे, दो नहीं लेंगे, क्योंकि दो यहाँ आठ से अधिक रहता तो हम लोग दो लेते, तो इसलिए उन्नीस, उन्नीस का घन जो होगा वो होगा और छः हज़ार आठ सौ उनसठ। फिर इसी तरह से हम लोग लेंगे तीसरा सवाल आपको बता रहे हैं बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, तो इसको हम लोग जोड़ा इधर से बनाए ऐसे, तो ये इकाई स्थान, इस घनमूल का इकाई सात, सात है तो इकाई स्थान तीन होगा।
तीन होगा, इकाई वर्गमूल का इकाई स्थान तीन होगा। अब बारह, बारह का क्या देखेंगे तो अभी हम देखें तीन और तीन का घन जो होगा वो होगा सत्ताईस, यानी आठ और सत्ताईस के बीच बारह होगा तो हम लोग दो लेंगे, यानी घनमूल इसका जो होगा तेईस होगा। तो इस तरह से जो है चौथा और पांचवा आप अपने से बना लीजिएगा। तीन नंबर सवाल कहता है, प्रश्न नंबर तीन है, तीन संख्याएं दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात में है, यदि तीनों संख्याओं के घनों का योग निन्यानवे हजार है तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो मान लीजिए, माना कि संख्या दो एक्स है, तीन एक्स है और चार एक्स है, अनुपात दिया हुआ है इसलिए संख्या पहले मान लीजिए, उसके बाद उसका घन को लेके जोड़ दीजिए, फिर प्रश्न हल कर लीजिए, आपका सवाल बन जाएगा। तो ले लेते हैं, अनुपात दिया हुआ है तीन नंबर में, अनुपात दिया है दो अनुपात तीन अनुपात चार, तो माना कि संख्या जो है वो दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स है। प्रश्नानुसार कहता है कि दो एक्स का वर्ग घन जोड़ तीन एक्स का घन जोड़ चार एक्स का घन जो है वो निन्यानवे हजार है। दो का घन आठ हो जाएगा, आठ एक्स क्यूब प्लस सत्ताईस एक्स घन जोड़ चौंसठ एक्स घन बराबर निन्यानवे हजार। अब इसको जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, आठ सात पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस के नौ, हाथ में एक छः सात दो नौ, निन्यानवे एक्स क्यूब बराबर निन्यानवे हजार, यानी एक्स क्यूब बराबर हो जाएगा निन्यानवे हजार बटे निन्यानवे, यानी कट जाएगा एक हज़ार बार, यानी एक्स का घन बराबर एक हज़ार। यानी एक्स निकालने के लिए एक हज़ार का घनमूल, यानी एक्स का मान दस होगा। जब x का मान दस है तो टू एक्स कितना हो जाएगा, दो गुना दस यानी बीस, तीन एक्स दो गुना दस बराबर तीस और चार एक्स चार गुना दस बराबर चालीस, यानी आपका संख्या मिल गया बीस, तीस और चालीस संख्या है। ये था आपका तीसरा सवाल। चौथा सवाल है, वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे उनसठ हजार एक सौ बीस को गुना करने से प्रत्येक संख्या पूर्ण घन संख्या बन जाए। वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे जितना को गुना करने से प्राप्त संख्या पूर्ण घन बन जाए। प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल भी ज्ञात कीजिए। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि पहले दी हुई संख्या का अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करेंगे। अभाज्य गुणनखंड जब आप निकालिएगा तो देखिएगा कि कोई संख्या उसमें फूट होगा, जो तीन का नहीं होगा, तीन का जोड़ा में नहीं होगा, तिर्यक में नहीं होगा, उसको हम लोग उसी से गुना करेंगे। तो पहले दो से भागा देते हैं, तीन बार, चार बार, एक और एक ग्यारह, पाँच बार में फिर छः जीरो, फिर दुक्का से देंगे दो एक दो, दो सते चौदह, दो आठ जीरो, फिर दो से दीजिए आठ छः चार जीरो, फिर दो से चार तीन दो जीरो, फिर दो से दीजिएगा दो एक छः जीरो, फिर दो से एक नहीं कटेगा जीरो आठ जीरो, फिर दो से पाँच चार जीरो, फिर दो से दो सात जीरो, फिर दो से एक तीन पाँच, फिर तीन से तीन चौका बारह और तीन पच्चीस पंद्रह, फिर तीन से पंद्रह बार में, फिर तीन से पाँच बार में। अब हम लोग इसको अगर आप तिर्यक बना रहे हैं तो क्या देखिएगा, क्या आपने देखा कि दो तो तिर्यक में है दो तीन, लेकिन पाँच जो है एक ठो है, सिर्फ अकेले है। तो इसको कितना से गुना करना होगा, गुना या भाग अगर करने की बात आएगी तो गुना करने की बात आएगी तो सिर्फ ये एक है, यानी दो बार पाँच से गुना करना होगा। और गुना करने की बात अगर भागा देने की बात कहा जाए तो पाँच से भागा देना होगा। तो यहाँ आपका प्रश्न था कि कितना से गुना किया जाए, तो गुना करने की बात आ रही है तो ये प्रश्न होगा पाँच गुना पाँच, इससे पच्चीस से गुना करने पर ये पूर्ण घन संख्या यानी कि छः हज़ार नौ उनसठ हज़ार एक सौ बीस को पच्चीस से गुना करने पर पूर्ण घन प्राप्त होगा। ठीक है, अब घनमूल उसका क्या होगा, घनमूल लिख लीजिए, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच, यानी पाँच तिया पंद्रह दूना तीस दूना साठ, साठ दूना एक सौ अस्सी, पाँच तिया पंद्रह दूना तीस या पाँच दूना दस और तीन दूना छः, तीन दूना छः दूना बारह, एक सौ बीस आएगा। पाँच तिया पंद्रह दूना तीस, तीन चौक बारह, एक सौ बीस। छः पाँच नंबर प्रश्न में है छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस को कौन सी सबसे छो सबसे छोटी संख्या से विभाजित किया जाए ताकि भागफल पूर्ण घन संख्या बन जाए। उस भागफल का घनमूल निकालिए। भागफल का भागफल का घनमूल प्रश्न इसी तरह से पहले हम लोग अभाज्य गुणनखंड बनाएंगे। ये देखिए हम आपके लिए बना रहे हैं, इसको ध्यान से देखिए, जिस समझिएगा और बनाने बनाइए भी।
छः नंबर, ये चार था, ये पाँच नंबर, छः नंबर नहीं पाँच नंबर। छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस, छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस का पहले अभाज्य गुणनखंड निकालिए, एक तीन एक दो दो, फिर दो से छः बार में, फिर एक पाँच बार, यहाँ फिर छः बार एक बार। अब क्या देख रहे हैं कि ये आ गया विषम संख्या, अब ये किससे कटेगा, तो इसको छः छः बारह छः तीन अठारह, तीन से जाएगा, तीन दूनी छः, तीन एक तीन, दो और छः छब्बीस, तो तीन अठी चौबीस, तीन सते इक्कीस, फिर दो से तीन से जाएगा, आठ दो दस, सात सत्रह एक अठारह, अठारह है इसलिए तीन से जाएगा, तीन सते इक्कीस, तीन दूनी छः, तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से जाएगा, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, तीन तीन नौ, फिर तीन से जाएगा इक्यासी बार, फिर तीन से सत्ताईस, फिर तीन से नौ, फिर तीन से तीन। तो आप क्या देख रहे हैं, तीन तो त्रियक में है, लेकिन यहाँ दो और तीन दोनों एक एक कम है, दो भी दो बार है, तीन भी दो बार ही है, यानी भाग अगर देने की बात आए तो हम लोग को भाग ई पूरा से भाग देना होगा, इतना से भाग देने पर ही ये संख्या जो है पूर्ण घन प्राप्त होगा। यानी कि इसलिए सबसे छोटी संख्या जिससे भाग देनी है, सबसे छोटी संख्या जो है भाग देने की बात हो रही है वो होगा दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, यानी दो दूना चार गुना नौ, छत्तीस से भाग देना होगा। और घनमूल जो होगा, घनमूल जो संख्या का होगा वो ये भाग दे दिए तो इसका एक तीन और ये तीन, यानी तीन तिया नौ उसका घनमूल होगा। छठा सवाल आपका है सात सौ चौरानवे में कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए ताकि योगफल पूर्ण घन संख्या बन जाए, प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल निकालिए। और फिर दूसरा सवाल में घटाने, यानी एक ही प्रश्न में दोनों कहा जा रहा है। तो अब देखते हैं इसको कैसे बनाना है। सबसे छोटी संख्या जोड़ने या घटाने की बात की जा रही है। पहला सवाल है छः का सवाल है सात सौ चौरानवे में कितना सबसे कम जोड़ी जाए ताकि योगफल पूर्ण घन संख्या बन जाए। योगफल पूर्ण घन संख्या, तो सात सौ चौरानवे के निकटतम सबसे नज़दीक कौन सा घन संख्या है ये हम लोग देखेंगे। और सबसे नज़दीक तो सात सौ चौरानवे का सबसे निकटतम जो घन संख्या है हम लोग उस दिन नेक्स्ट पिछले वीडियो में देखे थे कि सात सौ उनतीस सबसे निकटतम है नौ का। नौ का घन जो होता है वो सात सौ उनतीस है और दस का घन एक हज़ार है। तो जब जोड़ने की बात प्रश्न, पहला जो प्रश्न है कह रहा है कि एक नंबर में कि सात सौ चौरानवे में वह सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए ताकि घन योगफल पूर्ण घन संख्या बन जाए, तो कितना जोड़ेंगे? तो एक हज़ार पूर्ण घन है निकटतम, उसमें सात सौ चौरानवे घटा दीजिए तो इतना जोड़ना होगा। तो ये हो जाएगा छः जीरो दो, दो सौ छः जोड़ने पे सात सौ चौरानवे सबसे छोटी संख्या जो है सात सौ चौरानवे, वो सबसे छोटी संख्या दो सौ छः जोड़ना होगा। इसको जोड़ने पर ये पूर्ण घन प्राप्त हो जाएगा। और घटाने की जब बात आएगी तो सात सौ चौरानवे से छोटा सात सौ उनतीस निकटतम है, तो इसको घटाने के समय ये घटाएंगे तो यहाँ हो जाएगा चार में नौ गया पाँच, और फिर यहाँ आठ में दो गया छः, पैंसठ, यानी पैंसठ घटाना होगा। ये जोड़ने घटाने वाला में इस तरह से बनाएंगे। इसी के साथ आपका प्रश्नावली तीन दशमलव दो समाप्त होता है। वीडियो देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।